Ayurveda के अनुसार हमारा शरीर सात चक्र से मिलकर बना है, जिसमें से नाभि चक्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमारी बॉडी के नाभि यानी कि बेली बटन एक ऐसा पार्ट है जो एनर्जी प्रोवाइड करता है। इसे सेकंड ब्रेन भी कहा जाता है। हमारे शरीर में नर्व की एंडिंग तीन जगह पर होती है, मस्तिष्क यानी दिमाग, हृदय यानी दिल और नाभि। अगर आपका नाभि चक्र स्वस्थ नहीं है तो चेहरे का नेचुरल ग्लो चला जाता है और डार्क स्पॉट, पिगमेंटेशन, आंखों में रूखापन, कब्ज जैसी प्रॉब्लम होने लगती है। माँ के पेट में भी सबसे पहले नाभि का विकास होता है और नाभि के हेल्प से ही बच्चे तक खाना पहुंचता है। माँ के कोख में बच्चे की नाभि डेवलप होने के बाद ही बच्चे का हार्ट और ब्रेन डेवलप होता है। जब मनुष्य की डेथ होती है तो हृदय और मस्तिष्क उसी टाइम काम करना बंद कर देते हैं, लेकिन नाभि मौत के चार से पाँच मिनट के बाद तक भी एक्टिव रहता है। इसका मतलब यह है कि अगर आपका नाभि स्वस्थ है तो आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि nabhi me tel डालकर सोने से नाभि स्वस्थ रहने के साथ साथ किन किन बीमारियों को दूर किया जा सकता है। तो आइए देखते हैं कैसे लगाना है nabhi me tel, कौन कौन से तेल लगाना है और इसके होने वाले फायदे। दोस्तों, आपने तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर भी करना। दोस्तों, आपको 20 एम एल बादाम रोगन तेल, 20 एम एल देशी गाय का घी और 20 एम एल सरसों का तेल तीनों को मिलाकर मिक्स कर लेना है और रात को सोते समय इसे गुनगुना करके इस तेल की पाँच से सात बूंदें नाभि में डालना है और इसे लगभग पाँच से दस मिनट तक ऐसे ही रहने देना है। कुछ तेल नाभि के अंदर अवशोषित हो जाएंगे, बाकी बचे हुए तेल को हल्के हाथों से मसाज कर नाभि के चारों ओर फैला लें। चलिए मैं आपको बताता हूँ nabhi me tel डालने से क्या-क्या फायदे होते हैं। रोजाना सोने से पहले नाभि पर पाँच से सात बूंदे तेल की डालें और उसके आसपास फैलाकर हल्के हाथ से मसाज करें। इससे कमर और जोड़ों का दर्द दूर होगा, शरीर में लचक बरकरार रहेगी। चेहरे पर बार-बार पिंपल्स होने की समस्या से परेशान रहते हैं तो इसके इस्तेमाल से कुछ ही दिनों में फर्क नजर आने लगेगा, पिंपल्स गायब होने लगेंगे। चेहरे पर ग्लो नहीं है तो इससे स्किन ग्लोइंग और सॉफ्ट होगी। इस तेल में विटामिन ई की काफी मात्रा होती है जिससे आंखें और ब्रेन दोनों हेल्दी रहते हैं। लगातार उपयोग से चेहरे के रिंकल्स, फाइन लाइंस, बुढ़ापे की निशानियां कम होते नजर आएंगे। nabhi me tel लगाने से पुरुषों के शरीर में शुक्राणुओं की वृद्धि और सुरक्षा होती है। फटे हुए होंठ नर्म और गुलाबी हो जाते हैं। इससे आंखों की जलन, खुजली और सूखापन भी ठीक हो जाता है। पाचन तंत्र भी मजबूत होता है। नाभि प्रजनन तंत्र से जुड़ी हुई होती है। हार्मोन संतुलित होते हैं और गर्भाधारण की संभावना बढ़ती है।
गुस्से को कंट्रोल करता है। आपकी आयु लंबी होगी। दोस्तों, रात को सोते वक्त nabhi me tel आप ज़रूर डालें और नाभि की नियमित रूप से सफ़ाई भी बहुत ज़रूरी है। तो नहाते वक्त आप नाभि को साफ़ रोज़ाना करें। तो मुझे पूरी आशा है दोस्तों कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, फ़ायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर करें और हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक करके जाइए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।